So hello everyone, welcome back. तो एक प्यारा सा क्वेश्चन मैं आप सभी लोगों के लिए स्क्रीन पर लेकर आया हूँ। तो क्वेश्चन आप सभी लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। क्वेश्चन की स्टेटमेंट हमारी एक बार बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाली है इस क्वेश्चन के अंदर, इसको हम एक बार पढ़ लेते हैं, फिर आगे इसके सॉल्यूशन की तरफ अप्रोच कर रहे होंगे। एक जनरल क्वेश्चन है, है ना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं जानबूझकर चुनकर इसलिए लाया हूँ क्योंकि ये समहाउ रिलेटेड है, है ना, it is somehow related with the rotational symmetry, ठीक है। तो रोटेशनल सिमेट्री से जुड़ा हुआ सवाल है, इसलिए इसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा अच्छे से करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या रहा है, consider regular polygons with number of sides three four five, यानी कि ट्रायंगल्स, स्क्वायर, फिर आपका pentagon, hexagon, so and so on, ठीक है, as shown in the figure. The center of mass of all the polygon is at a height h from the ground. चलो ठीक है भाई, जो भी ज्योमेट्रिक सेंटर होगा उस रेस्पेक्टिव स्ट्रक्चर का, वही यहाँ पर सेंटर ऑफ मास होगा, ठीक है। सिमेट्रिक सिस्टम है तो एकदम पहचानना भी आसान है, ठीक है, यहाँ तक। और एक ग्राउंड की रेस्पेक्ट में कह रहा है, तो जैसे आपको दिख रहे हैं ना ट्रायंगल, स्क्वायर, पेंटागन ये रखे हुए थे, एच डिस्टेंस आपको दिख रहा होगा, और ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, ये लेवल है, ग्राउंड है, ठीक है, इसके एच हाइट पर, ठीक है, यहां तक चीजें ठीक है। They roll on a horizontal surface about the leading vertex with slipping and sliding as depicted. अच्छा जी, ओके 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 ओके, ठीक है, तो ये मामला यहां पर हो रहा है, ठीक है, एज डिपिक्टेड। ओके, आगे, the maximum increase in height of the locus of centre of mass, यानी कि ये ये वाला जो पॉइंट है इसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, फॉर ईच पॉलीगन इज ये, then this depends on N N H as what, N था नंबर ऑफ साइड्स, एच है सेंटर ऑफ मास की ग्राउंड के रेस्पेक्ट में हाइट, ठीक है। तो ये डेल्टा आपको निकालना है कि एन वगैरह की टर्म में, एच की टर्म में कैसे क्या आ रहा होगा। चार ऑप्शन आप सभी लोगों के सम्मुख यहां पर है, आप सभी को चार ऑप्शन अच्छे से दिख रहे होंगे और एक कलर भी शायद अच्छे से दिख रहा होगा। बहुत अच्छे, कंग्रेचुलेशंस, ठीक है भाई। तो यहां पर कोई भी इनमें से कोई भी एग्जांपल लेकर आप चल सकते हो जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो, जो भी आपको ऐसा लगे कि हाँ जी ये थोड़ा ठीक है, है ना, ट्राइंगल ले लो, ये ले लो, वो ले लो, ठीक है, कोई भी एग्जांपल लेके चल सकते हो। लेटेस्ट से आ, किसी को भी लेकर चल सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर मैंने पहले से भी एक दो वीडियो डाल रखी है रोटेशनल सिमेट्री के ऊपर, तो आप कनेक्ट भी कर पाओगे कि कितने फोल्ड सिमेट्री है ना, वो सारी चीजें आप कनेक्ट भी कर पाओगे। मान लो भाई ये सेंट्रोइड था, ठीक है, कंसिडर ये ये पॉइंट था इस ट्रायंगल का सेंट्रोइड, ठीक है, जहां पर एज्यूम करा जा रहा है कि सेंटर ऑफ मास क्या होगा, यहां पर फिक्स्ड होगा, इस पूरे ट्रायंगल के सेंटर ऑफ मास इस पर्टिकुलर सेंट्रोइड पर लाई कर रहा होगा, ऐसा मान लेते हैं, जो कि कुछ एच हाइट पर है, ठीक है। तो दोस्त जब इस ट्रायंगल को, जैसे ये रखा था ना ट्रायंगल ऐसा, इस ट्रायंगल को इस पॉइंट इस तरीके से घुमाया जाएगा जब, है ना, इस इस पर्टिकुलर ग्राउंड की रेस्पेक्ट में, है ना, ये फर्श है मान लो, इसके रेस्पेक्ट में इसको ऐसे पुश करके ऐसे पलटा जाएगा, धकेला जाएगा, तो उस समय ये रोटेशन करेगा कुछ इस प्रकार से अबाउट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, ठीक है। आपको ये रोटेशन होता हुआ दिखाई दे रहा होगा, स्क्वायर का भी ऐसे रोटेशन, इसका भी रेस्पेक्टिव रोटेशन, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, अबाउट दीज पॉइंट्स। तो दोस्तों यहां पर इस सेंट्रोइड के बारे में जरा ध्यान से सोचो, है ना, यहां पर इस सेंट्रोइड के बारे में जरा ध्यान से सोचो। क्या आपको ये नजर आ रहा है कि इस पॉइंट से ये जो डिस्टेंस है, मान लो इसको दो मिनट के लिए कुछ आर डिस्टेंस बोल देते हैं, तो भाई ये तो जैसे जैसे मोशन कर रहा होगा, ठीक है, वो तो रेडियस आर ही रहने वाला है इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में। जैसे जैसे ये यहां पर ये आर डिस्टेंस था, और जैसे ही आप इस ट्रायंगल को ऐसे थोड़ा घुमा रहे हो, वैसे वैसे ये आर डिस्टेंस से, ये आर डिस्टेंस तो एक आर्क बनाएगा सर्कल की, ठीक है, ये तो एक सर्कल की आर्क बना रहा होगा आर डिस्टेंस पर, सही बात है। तो मान लो, मान लीजिए ये वाला जो हमने ट्रायंगल बनाया, कुछ समय के बाद जब ये हल्का सा घूम गया लिटिल लिटिल, तो इसका सेंट्रोइड कहां मानोगे? मुझे लग रहा है कुछ यहां पर आएगा ना, रफली कुछ यहां पर आएगा ना, आई होप आपको भी ऐसा ही दिख रहा होगा। तो ये डिस्टेंस भी अपना क्या है, आर। ये डिस्टेंस भी क्या है दोस्तों अपना, आर। अब यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हमको करनी है, ठीक है, यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हमको करनी है। अगर मैं मैक्सिमम पॉसिबल हाइट के बारे में यहां पर बात करता हूं, if I discuss about the maximum possible height, तो मैक्सिमम पॉसिबल हाइट यहां पर अपनी क्या आ रही होगी? जब भाई ये घूमकर, है ना, ये आर डिस्टेंस जो है, ये आर डिस्टेंस यहां पर परपेंडिकुलर ऐसा आ रहा होगा, परपेंडिकुलर, ठीक है, यहां पर कुछ मान लो आर डिस्टेंस, तब जाकर मैं मानूंगा कि ये मैक्सिमम हाइट तक वो एच वाला पॉइंट पहुंच चुका है, ठीक है, तब मैं जाकर ये मानूंगा। तो एक तरीके से देखा जाए, है ना, एक तरीके से देखा जाए तो ये डेल्टा आ कितना रहा है, डेल्टा कहां है भैया, हम्म, कहां गया delta? Then the maximum increase in height of locus, maximum increase in height, यानी कि इस एच से लेकर उस आर तक का सफर, इस एच से लेकर इस मैक्सिमम, बिल्कुल जब यहां पर एच मैक्सिमम हो रखा होगा, ठीक है, मैक्सिमम हाइट तक जहां जा चुका होगा, तो ये इंक्रीज, ये चेंज आपको निकालना है, ठीक है। एक तरीके से इस सिचुएशन में इसको अगर मैं आर कह रहा हूं इस सिचुएशन में, तो आपका जो डेल्टा है और कुछ नहीं है, आर माइनस एच ही है, ठीक है, ये आपका और कुछ नहीं है, आर माइनस एच ही है यहां पर। आई होप यहां तक आपको चीजें स्पष्ट होंगी, चीजें समझ आ रही होंगी। वहीं पर, वहीं पर आपने रोटेशनल सिमेट्री में एक और चीज पढ़ी है, जितनी साइड का रेगुलर पॉलीगन है, जैसे कि यहां पर देखो भाई, यहां पर आ, ये थ्री साइडेड है, तो यहाँ पर थ्री साइडेड में एग्जैक्टली कितने एंगल से आपको इसको रोटेट करना पड़ेगा in order to get the same thing. आप बोलोगे जी 120 डिग्री। कैसे निकालते हैं? ये निकाला जाता है भैया कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर एन नंबर ऑफ साइड्स को डिनोट कर रहा है, आप स्क्वायर के लिए भी सेम निकाल सकते हो, ठीक है। ये हमने पहले वाली वीडियोस में इसके बारे में चर्चा भी करी हुई है। आई होप यहां तक चीजें क्लियर होंगी, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये एंगल फाई है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है भाई, ये तो फाई एंगल ही है, सही बात है। तो यहां पर instead of phi, instead of phi अगर मैं इस एंगल के बारे में बात करने लगूं, ये वाला एंगल, सिर्फ इतना एंगल ही नीले रंग से दिख रहा है स्क्रीन पर, दिख रहा है, इसको मैं थोड़ी देर के लिए थीटा बोल देता हूं, ठीक है। तो भाई इस हिसाब से क्या थीटा फाई का आधा है? हाँ जी। तो थीटा को क्या हूं मैं, क्या मैं 180 डिग्री डिवाइड बाय एन लिख सकता हूं, पाई बाय एन लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। तो थीटा मेरा कुछ इतना रहा, ये सही बात है, यहां तक चीजें क्लियर होनी चाहिए। और ऊपर से एक रिलेशन भी यहां पर हमारा निकल कर आ रहा है। अगर मैं इसको थीटा डिफाइन कर रहा हूं तो यहां पर आर और एच में भी एक रिलेशन अपनी निकल कर आ रही है, ठीक है। आर और एच में भी एक रिलेशन हमारे यहां निकल कर आ रही है कोस की टर्म्स में, कोस की टर्म्स में, ठीक है। यहां पर कोस की टर्म्स में भी हमारी एक रिलेशन निकल कर आ रही है। तो यहां पर अब ऑप्शंस पर ही आ जाते हैं, सीधा अटैक कर देते हैं। तो भाई आपका ऑप्शन रहेगा बी वाला, बी ऑप्शन आपका यहां पर आ रहा होगा, ठीक है। आर को एच की टर्म्स में लिख दोगे, कोस कोस वगैरह की टर्म्स में, तो एच आ गया कॉमन, यहां पर cos 180 degree divide by N आ रहा है, ठीक है, और माइनस में वन एच तो वही रहेगा, आर माइनस एच था, ठीक है। तो इस तरीके से आपका यहां पर सॉल्यूशन निकल कर आ रहा होगा, ठीक है। अरे भाई अपना यहां पर इसी प्रकार से निकल रही थी ना चीजें, डेल्टा इक्वल टू क्या था अपना, आर माइनस एच, यही तो था, और क्या था, ठीक है। और आर को हमने कोरस्पॉन्डिंगली क्या लिखा फिर, हम्म, आर को हमने कोरस्पॉन्डिंगली क्या लिखा, यहां पर हमारा h equal to R cos theta, इतना ही तो आ रहा था, और थीटा हमने कितना निकाला था, 180 डिग्री या फिर पाई बाय एन, ऐसा करके। तो यहां पर आर को एच के टर्म में लिखोगे कितना आएगा उस ट्रायंगल के अंदर, आर आ जाएगा भाई h upon cos this thing. तो आर को एच अपॉन दिस थिंग लिख लो और एच को ले लो कॉमन, तो ले भाई यही तो आ रहा ऑप्शन बी, तो ऑप्शन बी आपको यहां पर बिल्कुल सही है। आप स्क्वायर के लिए एन इक्वल टू फोर पटक के देख लो एक बार, ठीक है। ये सारी चीजें आपको निकल कर आ रही हैं और एक मैं मानता हूं बहुत अच्छा एक क्वेश्चन था, ठीक है। चलो दोस्तों thank you so much, I hope आपको ये सवाल समझ आया होगा। सिंपल इस ट्राइंगल में हमने कोस थीटा निकाला है और कुछ नहीं इस ट्राइंगल के अंदर, ठीक है। सिंपली यहां से कोस थीटा अपना निकल रहा है, या फिर रेस्पेक्टिवली आप यहां से भी निकाल सकते थे थीटा, जैसे भी आपकी इच्छा रहे, जहां भी आप ट्राइंगल बनाना चाहोगे यहां से भी आपका ट्राइंगल बन रहा होगा, ठीक है। चलो जी।
आई होप यहाँ तक आपको क्वेश्चन समझ आया होगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय Bharat। It was a good question. Thank you so much दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।